इस वीडियो का मकसद होने वाला है सब लोगों को डॉकर सिखाना, यानी कि मैं आप लोगों को आज डॉकर के सिर्फ वो कमांड सिखाऊंगा जिसकी सहायता से आप लोग डॉकर के सबसे ज़्यादा पावरफुल फीचर्स को इस्तेमाल कर पाएंगे और डॉकर की शक्तियों का इस्तेमाल करना सीख पाएंगे। इन माय ओपिनियन डॉकर एक बहुत ही ईजी चीज़ है और उसके बेयर मिनिमम फीचर्स को इस्तेमाल करने के लिए आपको कोई हाई फाई रॉकेट साइंस आने की ज़रूरत नहीं है। एब्सोल्युटली डॉकर के एडवांस फीचर होते हैं जिसको एडवांस डिप्लॉयमेंट्स में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हर किसी को डॉकर के बेसिक कमांड्स और बेसिक फीचर्स आने चाहिए। इसलिए आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही आसान तरीके से डॉकर को इंस्टॉल करना बताऊंगा और ये बताऊंगा कि कौन-कौन से वो कमांड्स हैं जिससे कि आप लोग अपनी डिप्लॉयमेंट लाइफ को एकदम आसान बना पाओगे, अपने डिप्लॉयमेंट्स को फ्रीज कर पाओगे। डॉकर अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो डॉकर एक तरीका होता है कंटेनर बनाने का। कोई भी नई ऐप आप लोग डिप्लॉय करते हो तो सबसे पहले आप लोगों को सारे उसके सेटअप की चीज़ें इंस्टॉल करनी पड़ती हैं। मे बी आप लोग इंस्टॉल करोगे उसके लिए Java, उसके बाद आप लोग इंस्टॉल करोगे लेट अस से ग्रेडल। मे बी आप लोगों का प्रोजेक्ट इस्तेमाल करता है एक्स वाई जी नाम का कोई पैकेज जिसको आप लोग इंस्टॉल करोगे और उस एक्स वाई जी पैकेज का भी एक स्पेसिफिक वर्जन। डॉकर का अगर आप लोग इस्तेमाल करोगे तो आप लोग ऑटोमेट कर सकते हो इन सब चीज़ों को और डॉकर फाइल के अंदर ये सारी इन्फॉर्मेशन को स्टोर कर सकते हो। फिर उसके बाद आपकी डॉकर फाइल को रीड करके कंटेनर को स्पिन किया जाएगा जो कि काइंड ऑफ एक इंडिपेंडेंट कंप्यूटर की तरह काम करेगा जिसमें आपकी वो ऐप डिप्लॉय होगी हर बार जब जब आप उसको स्पिन करेंगे। अगर आप लोग को ये समझ में नहीं आया तो आप टेंशन बिल्कुल भी मत लेना, क्योंकि अभी हम चलने वाले हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और वहाँ पर इसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, डॉकर को इंस्टॉल करेंगे। एक बहुत ही कमाल का फ्री तरीका आप लोगों को बताऊंगा डॉकर को इंस्टॉल करने का, जिसमें अगर आप लोग के पास विंडोज 7 का एक जीबी वाला लैपटॉप भी है ना, तब भी आप लोग डॉकर को इस्तेमाल कर पाओगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's see how all this is done.
So मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर तो आ चुका हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि डॉकर होता क्या है। यहाँ पर कोई भी टर्मिनोलॉजी वगैरह का मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा, जस्ट आपको देसी भाषा में बताऊँगा कि डॉकर होता क्या है। देखो यार, मान लो मेरे पास एक एप्लीकेशन है, ठीक है, उस एप्लीकेशन को मुझे डिप्लॉय करना है, ठीक है। आपने अगर डिप्लॉयमेंट किया तो आप इस पेन को समझते होंगे कि एक मशीन के अंदर आप सबसे पहले सारी डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल करेंगे, फिर उन डिपेंडेंसीज का वर्जन भी आप लोगों को ट्रैक में रखना पड़ेगा। अगर मान लो आप उबंटू 18 के लिए, अ, कोई डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं तो हो सकता है कि उबंटू का वर्जन लेटेस्ट से 64 आ जाए बहुत ही फ्यूचर में और उसके बाद वो एप्लीकेशन उसमें डिप्लॉय ना हो, ठीक है। फिर मान लो आपकी जो एप्लीकेशन है वो इस्तेमाल करती है नोड जेएस को। अब नोड जेएस का आपने वर्जन इस्तेमाल किया हुआ है मान लो 12, अब आ गया 16, अब आ रही है आपको दिक्कत, ठीक है, क्योंकि जो अपडेटेड नोड जेएस है उसमें आपकी ऐप चल नहीं रही है। तो जब आप अपने डिप्लॉयमेंट को फ्रीज करते हो, यानी कि आप सारी dependencies, let us say dependency A, dependency B, dependency C, ये सब इंस्टॉल करते हो अपने कंप्यूटर के अंदर। लेट अस से Java का एक वर्जन इंस्टॉल कर लिया आपने मशीन में, लेट अस से आपने सी, C++ का कंपाइलर इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। ये सब करने के बाद फाइनली आप जब अपनी एप्लीकेशन को डिप्लॉय कर दोगे तो दूसरी मशीन में आपको ये सारी मेहनत फिर से करनी पड़ेगी। तो डॉकर एक तरीका होता है, एक वर्चुअल मशीन मैं नहीं कहूँगा डॉकर को होती है, लेकिन एनालॉजी समझाने की आप लोगों को कोशिश कर रहा हूँ। एक मशीन टाइप की बन जाती है, एक सेपरेट एंटाइटी जिस पर आपका सारा का सारा कोड रन करेगा। डॉकर एक कंटेनर होता है, वर्चुअल मशीन नहीं होती है। वर्चुअल मशीन इसलिए नहीं होती है क्योंकि वर्चुअल मशीन के पास अपनी रैम सब कुछ अपना होता है, ठीक है। डॉकर क्या होता है? डॉकर एक लेयर होती है on top of virtual machine, यानी कि मशीन में इंस्टॉल होता है डॉकर और वो डॉकर इंडिपेंडेंट होता है मशीन के एनवायरनमेंट से। यानी कि मान लो आपने Python का वर्जन 3.6 इंस्टॉल किया हुआ है अपनी मशीन में, उसी मशीन में आपने डॉकर डाला हुआ है। अब आपने उसमें Python का 3.7 वर्जन अगर एक कंटेनर के अंदर इंस्टॉल किया है तो आपका 3.7 कंटेनर के अंदर से एक्सेसिबल होगा और कंटेनर का मशीन के वर्जन से कोई मतलब नहीं है। यानी कि मशीन में अगर Python 3.6 है और कंटेनर ए के अंदर Python 3.7 है तो वो Python 3.7 उस कंटेनर का, यानी कि पूरी एंटाइटी आइसोलेट हो गई। तो इस आइसोलेटेड एंटाइटी को कंटेनर कहते हैं। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को Linode पर लेकर चलना चाहता हूँ और आप लोगों को यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से आप लोग बहुत क्विकली डॉकर को इंस्टॉल कर सकते हैं। देखो, एक तरीका ऑब्वियसली डॉकर को इंस्टॉल करने का यह है कि आप लोग जाएँ, डॉकर को इंस्टॉल करें, और बिलीव मी यार, अगर आप लोग एक विंडोज़ यूज़र हैं बहुत दिक्कत आती है इसमें, क्योंकि क्या होता है ना कि सारे के सारे विंडोज़ के वर्जन में डॉकर सपोर्टेड नहीं है। आपकी मशीन का जो आर्किटेक्चर है ज़रूरी नहीं है कि वो सपोर्ट करे डॉकर को। अगर आप लेट से एक जी बी रैम वाली मशीन में है, आपका पेंटियम पी फोर प्रोसेसर है, तो क्या आप डॉकर को इस्तेमाल नहीं कर सकते? दी आंसर है कि आप कर सकते हो, ठीक है। और कैसे करोगे वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। आप डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आपको मिलेगा, आप उस पर क्लिक करना, Linode पर साइन अप करना, और Linode पर जैसे ही आप साइन अप करोगे आपको सौ डॉलर मिलेंगे Linode क्रेडिट के तौर पर। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये वीडियो Linode के द्वारा स्पॉन्सर्ड है, लेकिन आपको एक बहुत अच्छी डील मिल रही है, सौ डॉलर मिल रहे हैं यार आपको अगर आप लोग साइन अप करते हो। तो ये वीडियो को फॉलो करना आप लोगों के लिए बहुत आसान बनने वाला है। अगर आप नीचे लिंक में क्लिक करते हो जो कि डिस्क्रिप्शन में, और साइन अप करते हो Linode में, फिर उसके बाद आपको मिलेंगे सौ डॉलर, और उन सौ डॉलर का इस्तेमाल करके आप ये सारी वर्चुअल मशीन्स फ्री में बना सकते हो। और यहाँ पर मैं क्रिएट Linode पर अभी क्लिक करूँगा, मार्केट प्लेस पर जाऊँगा, सारी स्टेप्स आप लोग ध्यान से सुनना मैं क्या क्या कर रहा हूँ। मार्केट प्लेस पर जाऊँगा, इसके बाद यहाँ पर डॉकर ढूंढूंगा। देखो डॉकर है, ये डॉकर की सिंगल क्लिक एप्लीकेशन है। मैंने डॉकर पर क्लिक कर दिया, एडवांस ऑप्शन को कॉन्फ़िगर नहीं करूँगा। इमेज भी मैं यहाँ पर डेबियन 11 को सिलेक्ट कर लूँगा, आप चाहो तो वन टू ट्वेंटी को भी सिलेक्ट कर सकते हो। रीजन मैं मुंबई कर लेता हूँ, डेडिकेटेड फोर जी बी बना लेता हूँ, फिर उसके बाद अपना एक पासवर्ड चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आ, मैंने टैग अभी उसमें कुछ लगाना नहीं चाहता, आ, बस मैंने इतना किया। और ये सब करने के बाद मैं क्रिएट Linode कर दूंगा और ये मशीन मेरी प्रोविजन हो जाएगी। प्रोविजन का मतलब कि ये सारी की सारी एक्टिविटीज़ जो कि इस मशीन को अप एंड रनिंग बनाने के लिए चाहिए वो करना शुरू कर देगा। मशीन का आईपी एड्रेस ये है। बेसिकली क्या है कि एक वर्चुअल मशीन बन गई है जिसके अंदर डॉकर पूरा बढ़िया करके कॉन्फ़िगर हो रखा है, ठीक है। तो अगर मैं एक वर्चुअल मशीन बनाता सिर्फ, ठीक है, अगर मान लो मैं एक वर्चुअल मशीन बनाता और उसके अंदर फिर डॉकर इंस्टॉल करता और सारी प्रक्रिया को यहाँ पर देख देख कर करता तो मुझे काफ़ी टाइम लग जाता। देखो टाइम तो लगता, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ऐसा करना नहीं चाहिए आपको, हमेशा डॉकर की वन क्लिक ऐप इस्तेमाल करो, लेकिन डॉकर की जो सिंगल क्लिक ऐप है ये बहुत कमाल की है, आपको बहुत टाइम बचा देगी, ठीक है। अगर मान लो आपने अपने घर में एक कंप्यूटर लिया हुआ है, ठीक है, आप उस पर डॉकर चलाना चाहते हो तो जाहिर सी बात है कि Linode से आपका कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप लोग क्लाउड पर बनाना चाहते हो डॉकर कंटेनर्स, तो मेरे हिसाब से Linode बना लो एक। Linode मतलब एक मार्केट प्लेस का इस्तेमाल करके डॉकर की एप्लीकेशन जो Linode में प्री बिल्ट आती है वो इस्तेमाल करके अपनी एक वर्चुअल मशीन बना लो। जब हम मार्केट प्लेस का इस्तेमाल करते हैं ना Linode में, तो सबसे बढ़िया चीज़ क्या है कि एक तो हमारी वर्चुअल मशीन बन जाती है, ठीक है। वर्चुअल मशीन के साथ ही हमें क्या मिलता है, ये सारी ये जो प्रोविजनिंग हो रही है ना अभी इसके अंदर, ये भी क्या कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, डॉकर इंस्टॉल कर रहा है, बहुत काम कर रहा है, बहुत काम कर रहा है, सब चीज़ें सेटअप करके हमको दे रहा है, हमको सेटअप होकर मिल जाएंगी सारी चीज़ें, हमें मशीन में घुसकर डॉकर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से मार्केट प्लेस में और भी बहुत सारी एप्लीकेशन हैं जिनको अगर आपने सेलेक्ट करके अपनी मशीन प्रोविजन कर ली तो आपको स्क्रैच से वो काम करने की ज़रूरत नहीं है। Linode कहता है कि भाई मैं करके दूंगा आपको, आप काहे टेंशन लेते हो, ठीक है। तो अभी ये जो मशीन है ये चल गई है। मैं आप लोगों को अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ Linode को इस्तेमाल करने के या किसी भी क्लाउड सर्विस को इस्तेमाल करने के, कि जब भी मशीन बनाओ ना तो थोड़ा सा रुक जाओ, थोड़ा सा टाइम दो उसको। ये रनिंग यहाँ पर लिख कर आ गया, लेकिन उसके बाद भी थोड़ा सा मैं टाइम दूंगा, उसके बाद लॉगिन करूँगा इस मशीन में और आप लोगों को बताऊँगा डॉकर के कमांड्स क्या होता है, डॉकर एक्चुअल में इस्तेमाल करके बताऊंगा यार आप लोगों को। जितनी देर में ये हम लोग वेट कर रहे हैं, मैं धन्यवाद देना चाहूँगा Linode का जिसने कि स्पॉन्सर किया इस वीडियो को। Linode काफ़ी बढ़िया सर्विस है, मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ कि आप लोग अगर अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जाना चाहते हो तो आप Linode का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। उसी के साथ साथ धन्यवाद करना चाहूँगा Linode का कि उन्होंने सारे लोग जो कि इस वीडियो को देख रहे हैं उनको सौ डॉलर दिए Linode क्रेडिट के तौर पर, जो कि आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके एक्सेस कर सकते हैं। तो यार कोई भी गंवाना मत उसको, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करना, क्लिक करने के बाद एक्सेस करना और अपने सौ डॉलर क्लेम कर लेना, ताकि ये सारे काम आप लोग फ्री में कर पाओ, ठीक है। और ये सारे काम अगर आप लोग करना चाहते हो, let us से बड़ी मशीन्स बनाना चाहते हो तो, और आपके सौ डॉलर खत्म हो गए थे ना, ऑब्वियसली आपको पे करना पड़ेगा। I am very transparent with that, ठीक है। सौ डॉलर्स आपको मिलेंगे फ्री में, और मेरे हिसाब से सौ डॉलर बहुत ज़्यादा होते हैं यार जब आप प्रैक्टिस वगैरह कर रहे हो। सौ डॉलर से अगर आप लोग ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हो तो आपका कोई बिजनेस चल रहा है, अगर आपका बिजनेस चल रहा है तो आप बिजनेस से पैसे भी कमा रहे हो, and things get easier from that, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी मशीन ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। राइट क्लिक करके यहाँ पर विंडोज़ पावर शेल खोलूंगा। अगर आप लोग उबंटू, कुबंटू, मैकबुक किसी और मशीन में है तो उसका टर्मिनल खोल लेना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर आकर ये जो एस एस एच है इसे कॉपी करेंगे, एंटर मारेंगे। अब यहाँ पर आप येस कर दें इसको, क्योंकि मैं ट्रस्ट करता हूँ इन लोगों को। येस कर दिया मैंने। अब ये मुझसे पासवर्ड मांग रहा है, मैं अपना पासवर्ड डाल दूंगा। ये वही पासवर्ड है जो कि मैंने मशीन को बनाते वक्त दिया था, ठीक है। और यहाँ पर देखो कि ये लॉगिन हो चुका है, ठीक है। तो इसको लॉगिन करने के बाद अब मैं अगर यहाँ पर डॉकर लिखूँ डॉकर, ठीक है। तो देखो डॉकर इसमें इंस्टॉल्ड है, ठीक है। तो ये चीज़ मिल जाती है हमें मार्केट प्लेस का इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको यहाँ पर डॉकर प्री इंस्टॉल्ड मिल जाता है। आपकी मशीन बढ़िया करके दे देते हैं, पूरी सर्विस करके दे देते हैं। मशीन में जो जो चीज़ें शायद आप इंस्टॉल करते हैं, ऐप्ट अपडेट और पता नहीं क्या क्या आप करते हैं अपनी मशीन को कॉन्फ़िगर करने के लिए, आपको ये करके दे देता है एब्सोल्युटली फ्री, ठीक है। तो यहाँ पर I hope कि आप लोगों को जो है समझ में आ रही हैं सारी चीज़ें। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि ये वीडियो कोई डॉकर का पूरा कंप्लीट करिकुलम नहीं है। मैं बस आप लोगों को इस वीडियो से इतना डॉकर सिखाऊंगा कि यार कोई भी इंसान जो कि ऐप्स डिप्लॉय करता है और उसको डॉकर के बारे में कुछ नहीं आता, इस वीडियो को देखने के बाद वो डॉकर को अप्रिशिएट कर पाएगा और डॉकर को सीख पाएगा। फिर that's it, मैं स्टार्ट करता हूँ डॉकर के कमांड्स का। देखो डॉकर को सबसे पहले समझो डॉकर क्या है। डॉकर एक प्रोग्राम है जो कि इस वर्चुअल मशीन में इंस्टॉल्ड है। वर्चुअल मशीन क्या है? वर्चुअल मशीन एक मशीन है जो कि क्लाउड पर रखी हुई है, जिसका एक्सेस मुझे यहाँ से मिल गया है मेरे घर से। मैं यहाँ पर यूपी से महाराष्ट्र में रखी हुई इस मशीन को एक्सेस कर पा रहा हूँ थ्रू एस एस एच, ठीक है। एस एस एच की सहायता से मैं कनेक्ट कर पा रहा हूँ। ये मशीन मुंबई में रखी हुई है, ठीक है। तो मैं यूपी से बैठकर यहाँ पर महाराष्ट्र में एक्सेस कर पा रहा हूँ, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। इसी मशीन के अंदर मेरे लिए Linode ने डॉकर इंस्टॉल कर दिया है। डॉकर क्या एक प्रोग्राम है, एक ऐसा प्रोग्राम जो कि आपकी ऐप्स को आइसोलेटेड वे में कंटेनर के अंदर रखकर देने की फैसिलिटी प्रदान करता है आपको। यानी कि अगर मैं चाहता हूं कि मेरी एप्लीकेशन ए एक कंटेनर में आ जाए, एप्लीकेशन बी दूसरे कंटेनर में आ जाए, तो डॉकर की सहायता से ये काम बहुत प्यार से हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक तो समझ में आप लोगों को आ ही गया होगा यार, ठीक है। तो डॉकर को रन किस तरह से करना है, तो देखो यार डॉकर को रन करना सबसे आसान है। आपको मान लो एक एनजिनएक्स सर्वर रन करना है तो आप कहोगे डॉकर रन एनजिनएक्स, ठीक है। अब एनजिनएक्स क्या है? एनजिनएक्स एक इमेज है, ठीक है। इमेज का मतलब क्या है? इमेज का मतलब है कि वो सारी इंफॉर्मेशन जो कि एक कंटेनर को बनाने के लिए चाहिए। इमेज मतलब इंफॉर्मेशन, कंटेनर मतलब एक्चुअल में आपके हार्डवेयर पर वो चेंजेस राइट किए जाएंगे, वो कंटेनर स्पिन अप किया जाएगा जिसमें एनजिनएक्स चलेगा। जब मैं कहता हूँ कंटेनर स्पिन अप किया जाएगा, उसका मतलब है कि डॉकर क्या करेगा, डॉकर एक आइसोलेटेड एंटाइटी बना देगा जिसके अंदर सिर्फ एनजिनएक्स रन होगा। उसके अंदर जो भी वर्जन्स जिस जिस प्रोग्राम के रन होंगे उस प्रोग्राम के वर्जन का मशीन के अंदर जो वही प्रोग्राम का वर्जन है उससे कोई मतलब नहीं होगा। एंटर मारता हूँ और आप लोग देखो ये कह रहा है enable to find Nginx latest locally, यानी कि ये कह रहा है कि भाई आपके कंप्यूटर में एनजिनएक्स नहीं मिला, मुझे ये इमेज नहीं मिली, वो जानकारी नहीं मिली जो कि चाहिए थी इस कंटेनर को लॉन्च करने के लिए, ठीक है। ये समझ में आया आप लोगों को? I hope आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ कि ये करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि वेट करेंगे इसका, और ये देखो ये स्टार्ट हो गया, ये इनफैक्ट स्टार्ट हो ही गया था, ठीक है, मैंने देखा नहीं था, स्टार्ट हो गया। अब ये एनजिनएक्स सर्वर स्टार्ट हो गया है, क्या मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ इज़ द क्वेश्चन, ठीक है। आ जाओ देखते हैं कि क्या मैं मशीन की आईपी से इसको एक्सेस कर सकता हूँ। क्या मैं एक नई टैब में कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि यार मैं इसको एक्सेस करूँ और इसके अंदर मुझे एनजिनएक्स मिल जाए।
क्या मैं इसको एक्सेस कर पा रहा हूँ? नहीं कर पा रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ ना, हाँ नहीं कर पा रहा हूँ यार। तो ये क्या चल रहा है, मतलब आप लोग कहोगे यार ये क्या चल रहा है, मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ एक्सेस इसको, ठीक है। तो मैं आप लोग को बताता हूँ क्यों एक्सेस हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। अभी यहाँ पर क्या है कि ये एक कंटेनर चल रहा है हमारी इस वर्चुअल मशीन में, ठीक है, वर्चुअल मशीन में कंटेनर चल रहा है, ठीक है, यहाँ तक तो आप लोगों को क्लियर हो ही गया। और उसी के साथ साथ क्या है कि जो मशीन का पोर्ट है और जो कंटेनर का पोर्ट है उनमें कोई मैपिंग नहीं है, यानी कि जो मशीन का पोर्ट है वो इंटरनल ट्रैफिक को एक्सेप्ट कर ही नहीं रहा है, इनकमिंग ट्रैफिक को ले ही नहीं रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, जब वो ट्रैफिक ही नहीं ले रहा है तो कंटेनर तक कैसे पहुंचेगा ट्रैफिक? आप कुछ ऐसा समझ लो, आ, मैं यहाँ पर यार वाइट बोर्ड खोलूँ, white board, Microsoft white board, रुक जाओ यार एक मिनट, वाइट बोर्ड खोलता हूँ, अच्छी तरह से समझ में आएगा आप लोगों को। शायद वाइट बोर्ड ऐप इंस्टॉल नहीं है, online white board, online white board, come on come on come on come on Google, कोई चीज़ दो मुझे जिससे मैं वाइट बोर्ड में लिख पाऊँ। स्टार्ट अ वाइट बोर्ड, बहुत बढ़िया। मैं जस्ट आप लोग को समझाऊंगा और हैंड राइटिंग में मत जाना यार प्लीज़, ठीक है, क्योंकि मैं वाइट बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। देखो यार ये आपकी मशीन है, ठीक है, ये आपकी मशीन है, ठीक है, लिनक्स, ठीक है, उबंटू लिख देता हूँ, ठीक है, उबंटू, उबंटू, ठीक है, माउस का इस्तेमाल करके लिख रहा हूँ तो मजाक मत बनाना, ठीक है। अब इस मशीन के अंदर हमने क्या किया, डॉकर इंस्टॉल किया। तो डॉकर जाहिर सी बात है कुछ रिसोर्सेज लेगा, ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डॉकर, ये डॉकर हमने इंस्टॉल कर लिया। अब ये डॉकर की जिम्मेदारी बनती है कि ये डॉकर क्या करे, ये डॉकर अपने हिसाब से सारे कंटेनर्स को रन करे। तो मान लो एक सी वन है, ठीक है, ये हमारा कंटेनर सी वन है, एक हमारा कंटेनर सी टू है, ठीक है। अब मान लो कि कोई, कोई भाई साहब खड़े हैं यहाँ पे, ठीक है, ये भाई साहब हैं, ठीक है, इन भाई साहब ने क्या किया, ये भाई साहब चाहते हैं, इनके बाद लैपटॉप आ गया, इनके पापा ने दिलाया अभी नया नया, ठीक है, बहुत खुश हैं, बहुत ही ज़्यादा खुश हैं, इनके पापा ने अभी भी दिलाया, गेमिंग लैपटॉप इन्होंने ले लिया, बोला कि सी चलाऊंगा उसमें, सी के प्रोग्राम लिखूंगा, ये क्या कि इन्होंने अपने पापा से गेमिंग लैपटॉप ले लिया। खैर उससे मुझे और आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए, इनके और इनके पापा की बात है वो। ये क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर पोर्ट 80 पर रिक्वेस्ट मार रहे हैं, कह रहे हैं भाई पोर्ट 80 पर मुझे इस मशीन के अंदर बताओ क्या है। अब डॉकर क्या उबंटू डॉकर से बोलेगा कि पोर्ट 80 में चले जाओ, जाहिर सी बात है नहीं करेगा, इसके लिए मुझे कमांड देना पड़ेगा और वो कमांड क्या होगा मैं आप लोग को दिखाता हूँ। अगर मैं डॉकर रन एनजिनएक्स से पहले लिख दूँ माइनस पी और मैं ये कह दूँ कि यार इसका पोर्ट 80, इसका पोर्ट 80 से मैप कर दो और मैं एंटर मारूँ, तो आप देखो ये स्टार्ट तो हो गया, लेकिन इस बार क्या होगा कि मैं अगर ऐसे करूँगा तो वेलकम टू एनजिनएक्स, यानी कि मैं कंटेनर के अंदर जा चुका हूँ, ये अभी कंटेनर के अंदर चला गया। अब पूरा प्रोसेस कैसा दिखेगा, ये जो भाई साहब है इनका नाम रख देता हूँ, क्या रखूँ इनका नाम, इनका नाम रख देता हूँ शुभम रख दूँ, नहीं शुभम नहीं रखूँगा इस बार, संचित रख देता हूँ यार इनका नाम। कैसा लगा आपको नाम मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। संचित रख दिया मैंने, ठीक है। संचित भाई क्या करेंगे, संचित भाई पोर्ट 80 पर जाएंगे इस मशीन में। ये कौन सी मशीन है, ये वाली मशीन है, ठीक है, ये वाली मशीन है।
इस मशीन के अंदर मैं आईपी भी डाल देता हूँ, ठीक है। ये मशीन है, इस मशीन के पोर्ट 80 पर जाएंगे। तो क्योंकि डॉकर को कमांड मिला हुआ है कि भाई पोर्ट 80 मशीन का मैप कर दो, यानी कि पोर्ट 80 पर अगर कोई भी आता है तो उसको इस डॉकर कंटेनर के जो एनजिनएक्स वाला कंटेनर सी वन है, एक मशीन में बहुत सारे कंटेनर्स रन हो सकते हैं, इसलिए मैंने सी वन सी टू बनाया। हमारा वाला ये एनजिनएक्स वाला जो कंटेनर है वो ये है, ठीक है। यहाँ पर एनजिनएक्स लिख देता हूँ। ये सी टू सी थ्री और भी बहुत सारे कंटेनर जो है एक मशीन में हो सकते हैं, ठीक है। तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। अब क्या होगा कि क्योंकि हमने पोर्ट 80 को 80 से मैप किया हुआ है, तो कोई भी पोर्ट 80 पर आएगा इस मशीन में तो डॉकर क्या करेगा, ऑटोमेटिकली इस कंटेनर के अंदर भेज देगा ट्रैफिक को, ठीक है। तो इसलिए हमको यहाँ पर एनजिनएक्स देखने को मिल रहा है। अगर मैं यही कमांड को चलाता पोर्ट 80 80 कर देता, यानी कि मशीन का पोर्ट 80 80 और डॉकर का मतलब जो एनजिनएक्स है वो कंटेनर के अंदर पोर्ट 80 पर चलता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। ये मैंने किया, तो इस बार अगर मैं इसको रिलोड करूंगा इस तरह से तो आप लोग देखो इसको दिक्कत हो गई, नहीं चल रहा है। अगर मैं ये 80 80 करूंगा तब चलेगा क्या? तब चल रहा है, देख लो आप लोग, ठीक है, तब चल रहा है, 80 80 पोर्ट चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये किस तरह से काम कर रही है पोर्ट मैपिंग, ठीक है। तो कोई भी ऐसी चीज़ हमें चलानी है जो कि एक वेब सर्विस है तो हमको पोर्ट मैपिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। अब क्या मैं इसको खोल के बैठा रहा हूँ, मेरे कहने का मतलब समझना, क्या मैं इसको खोल के बैठा रहा हूँ से मतलब ये है कि क्या मैं इस टर्मिनल को बंद कर दूंगा तो डॉकर कंटेनर चलेगा? ऑब्वियसली डॉकर कंटेनर बंद हो जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर कंट्रोल सी यहाँ पर कर दूंगा और फिर उसके बाद ये सर्विस को रिलोड करूँगा तो ऑब्वियस सी बात है इसमें कोई इनाम नहीं दूंगा आपको गैस करने पर, क्या होगा कि डाउन हो जाएगी, ठीक है, सर्विस। तो क्या करें यार, तो बैकग्राउंड में कैसे रन किया जाए? बैकग्राउंड में रन करने का तरीका होता है माइनस डी लगा दो। क्या लगा दो? माइनस डी लगा दो। माइनस डी अगर आप लोग लगा दोगे तो ये कंटेनर अभी बैकग्राउंड में रन करने लग गया और इसने एक आईडी स्पिट करके दी मुझे। इसने कहा भाई ये कंटेनर की जो एस एच ए है ये वाला रन हो रहा है, ठीक है। तो इसने कहा कि इस आईडी वाला कंटेनर बैकग्राउंड में रन हो रहा है। अच्छा, कंटेनर्स कौन कौन से चल रहे हैं मेरी मशीन में वो मैं कैसे पता करूंगा? उसके लिए एक कमांड होता है डॉकर पीएस, ठीक है। आप डॉकर पीएस करेंगे तो ये देखो ये मुझे बता रहा है कि भाई ये वाला कंटेनर चल रहा है, ये अप है, 19 सेकंड्स पहले ये चालू किया गया था, ये पोर्ट मैपिंग से इसकी 80 80 पोर्ट पर इनकमिंग ट्रैफिक कंटेनर के अंदर 80 ट्रैफिक 80 पोर्ट के अंदर जाएगा, ठीक है। क्या ये चल रहा है, स्टेटस क्या है इसका? इसका स्टेटस है अप, ये चल रहा है 19 सेकंड से, ठीक है। मान लो मैं इसको किल करना चाहता हूँ, मैं इसको स्टॉप करना चाहता हूँ, तो कमांड है डॉकर स्टॉप, ठीक है। मैं डॉकर स्टॉप करूंगा और इसके बाद मैं क्या करूंगा कि इसकी ये आईडी डाल दूंगा, ठीक है। क्या मुझे पूरी आईडी लिखने की ज़रूरत है? इनफैक्ट इसकी पूरी आईडी तो ये है, जाहिर जाहिर सी बात है, देख लो आप लोग। तो क्या मैं इतनी बड़ी कंटेनर आईडी लिखूं? खुशखबरी की बात यह है कि आपको थोड़े बहुत शुरू के चार लिख दो, बस इतने लिख दो कि कोई दूसरा कंटेनर ना हो, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि फाइव टू सेवन से कोई और कंटेनर स्टार्ट नहीं होना चाहिए, बस अगर फाइव टू सेवन से कोई और कंटेनर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ये इसी वाले कंटेनर को जाकर स्टॉप कर देगा। तो इसने क्या किया, इस कंटेनर को स्टॉप कर दिया। डॉकर पी एस अब मैं दोबारा से रन करूंगा तो आप लोग देखो यहाँ पर ये नहीं दिखा रहा है मुझे अब, ठीक है। अगर मैं डॉकर पी एस माइनस ए कर दूँ तो ये मुझे बहुत सारे कंटेनर्स दिखा रहा है, वो सारे कंटेनर्स दिखा रहा है जिनको चला चला के मैंने बंद किया है, ठीक है। उनमें से एक फाइव टू सेवन वाला भी है, एक नाइन फोर एफ वाला है। तो ये क्या है, यूनिक आईडी है कंटेनर की, ठीक है। तो ये कंटेनर सारे स्टॉप कर दिए गए हैं। तो देखो यहाँ पर ये बता रहा है क्रिएटेड About a minute ago. Status क्या है इनका, ये एग्जिट हो चुके हैं। दस सेकंड पहले ये वाला एग्जिट हुआ, अभी भी हमने किया, ये वाला एग्जिट हुआ अबाउट अ मिनट अगो, ये वाला एग्जिट हुआ दो मिनट पहले, ये वाला एग्जिट हुआ तीन महीने, तीन मिनट पहले, महीने नहीं, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा अभी, ठीक है। अब इसी मशीन के अंदर आप लोग को अगर कोई पोर्ट ओपन करना है, जैसे मान लो मैं पाँच हज़ार पोर्ट को अलाउ करना चाहता हूँ, तो मैं लिखूंगा यू एफ डब्ल्यू अलाउ पाँच हज़ार। ऐसा करने से क्या होगा कि पाँच हज़ार पोर्ट जो है वो अलाउ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पाँच हज़ार जो पोर्ट है वो अब इस कंप्यूटर के अंदर एक्सेस किया जा सकता है। यानी कि अगर मैं पोर्ट मैपिंग अब कुछ इस तरह से कर दूँ, आप लोग को दिखाता हूँ, पाँच हज़ार अस्सी, ठीक है। तो मैं अगर अब पाँच हज़ार पोर्ट पे जाऊँगा और एंटर मारूंगा तो आप देखो यहाँ पर ये चलने लग गया, ठीक है। पाँच हज़ार पोर्ट अस्सी पे मैप हो रहा है, ठीक है। क्या सिर्फ एनजिनएक्स ही एक कंटेनर है जो हम चला सकते हैं? नहीं यार, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं लिखूँ यहाँ पर डॉकर रन एल्पाइन, तो आप लोग देखना कि ये एल्पाइन इमेज को लेकर आ रहा है, ठीक है। एल्पाइन क्या है? एल्पाइन एक बहुत ही मिनिमल सा कॉन्फ़िगरेशन वाला एक ऑपरेटिंग सिस्टम वाला कंप्यूटर है, ठीक है। कुछ ऐसा समझ लो, हम एल्पाइन से स्टार्ट करके कोई भी प्रोग्राम अगर देखो, हम कोई भी कंटेनर बनाते हैं ना, तो हमारा एम ये होता है कि हम उसके अंदर कम से कम चीज़ें इंस्टॉल करें। हम नहीं चाहते कि वो कंटेनर हैवी हो। हैवी से मतलब ये है कि हम नहीं चाहते कि उस कंटेनर के अंदर वो फाइल्स हों जो कि हमें चाहिए नहीं, ठीक है। समझ रहे हो आप लोग मैं क्या कह रहा हूँ? तो इसीलिए हम लोग चाहते हैं कि हल्की से हल्की इमेज इस्तेमाल करें। मैं नहीं चाहूँगा कि पूरी, अगर मुझे सिर्फ Python यूज़ करना है कंटेनर से, मैं नहीं चाहूँगा कि मैं पूरी विंडोज़ इंस्टॉल कर लूँ, समझ रहे हो आप लोग? तो चलो यार, ये चीज़ भी आई होप आप लोग को समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से जो है डॉकर कंटेनर को स्टॉप कर सकते हैं। ज़रा डॉकर पी एस लिख कर तो देखूँ कौन कौन से कंटेनर चल रहे हैं। इसको स्टॉप कर लेता हूँ। क्या लिखूंगा? सिर्फ फोर लिखूंगा तो स्टॉप होगा क्या? हाँ हो जाएगा। देखो डॉकर पी एस लिखूंगा, स्टॉप हो गया। क्यों हुआ सिर्फ फोर लिखने से स्टॉप? क्योंकि कोई दूसरा कंटेनर नहीं था जो फोर से स्टार्ट हो रहा हो। अगर कोई दूसरा कंटेनर होता जो कि फोर से स्टार्ट हो रहा है, तब जाहिर सी बात है ये मुझे इस तरह से स्टॉप नहीं करने देता, मुझे कुछ और लेटर्स लिखने पड़ते, शायद मुझे फोर ई थ्री लिखना पड़ता, शायद मुझे four E three zero B zero लिखना पड़ता। इसलिए हमेशा डॉकर कंटेनर्स को स्टॉप करते वक्त कम से कम चार लेटर्स तो लिखी लिखी लो, चार अल्फ़ाबेट्स, जो चार कैरेक्टर्स मुझे कहना चाहिए, चार कैरेक्टर्स तो लिख ही लो, ठीक है, शुरू के। तो आई होप कि ये चीज़ आप लोग को समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो हमने देखा बैकग्राउंड में किस तरह से हम लोग कंटेनर को थ्रो कर सकते हैं, हमने देखा कि किस तरह से हम लोग किसी भी एक कंटेनर को स्टॉप स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा, अगर मैं Docker P S minus A लिखूँ, डॉकर पी एस और माइनस ए, तो देखो ये सारे के सारे कंटेनर्स अभी भी मौजूद हैं। अब अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर डॉकर आर एम और मैं लिखता हूँ ए ज़ीरो और इसके बाद मैं लिखता हूँ डॉकर पी एस माइनस ए, तो एल्पाइन वाला कंटेनर देखो यहाँ से गायब हो चुका है। अब ये मैंने किया क्या, ये ज़रा हल्के हल्के समझाता हूँ आप लोगों को। देखो जब मैंने डॉकर पी एस माइनस ए लिखा तो ये सारे कंटेनर जो कि एग्जिट हो चुके हैं वो यहाँ पर मुझे दिखा रहा है, ठीक है। जब भी हम कोई कंटेनर स्पिन अप करते हैं तो उसका जो डेटा रहता है, यानी कि उसके अंदर जो भी फाइल्स हैं, जो भी डेटा है उसका, वो कंटेनर जो एक्चुअल मशीन है, कंटेनर को मुझे वैसे मशीन नहीं कहना चाहिए, but container is just like a machine, ठीक है। तो वो जो कंटेनर है उसके अंदर का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हमारे कंप्यूटर में सेव रहता है, ठीक है। जितने कंटेनर्स हम लोग स्पिन अप करते जाएंगे, जैसे कि हमने ये अल्पाइन पहले स्पिन अप किया था, ठीक है। मैं अगर यहाँ पर Docker P S minus A लिखूँ अभी, Docker P S minus A लिखूँ तो ये देखो एल्पाइन यहाँ से गायब हो गया, ठीक है। हमने एनजिनएक्स लगाया, फिर एनजिनएक्स हमने एक और स्टार्ट किया, एक बार और एनजिनएक्स स्टार्ट किया, एक बार और किया, फिर एल्पाइन स्टार्ट किया हमने। तो जैसे जैसे हम कंटेनर्स को स्पिन अप करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, वैसे वैसे हर कंटेनर का कन्फिग्रेशन सेव होते जा रहा है, होते जा रहा है, होते जा रहा है। तो हम नहीं चाहेंगे कि बहुत सारे कंटेनर्स इकट्ठा हो जाए हमारे कंप्यूटर में, क्योंकि वो रिसोर्सेज ले रहे हैं, ठीक है। इसलिए हम डॉकर आर एम से उनको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो फोर ई वाला भी मैं रिमूव कर सकता हूँ। अब मान लो मैंने बहुत सारे कंटेनर प्रैक्टिस के तौर पर बना दिए, मैं क्या करूंगा, तो उसके लिए कमांड होता है डॉकर सिस्टम प्रून। तो डॉकर सिस्टम प्रून अगर आप लोग रन करोगे तो ये क्या करेगा, सारे स्टॉप कंटेनर्स को हटा देगा। All networks not being used by at least one container, all dangling images, सारी बिल्ड कैश, सब ये क्या करेगा, रिमूव कर देगा, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ डॉकर रन एनजिनएक्स, ठीक है, और मैं क्या करूँगा, इसको ना बैकग्राउंड में थ्रो कर दूंगा, docker run minus D nginx लिखूंगा, ठीक है। अब मैं डॉकर पी एस करूंगा तो ये मुझे एनजिनएक्स कंटेनर रन होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। आप चाहो तो इस वीडियो को पीछे कर करके बार बार देखना अगर आपको लगे कि कुछ ज़्यादा ही फास्ट पेस चल रहा है ट्यूटोरियल, ठीक है। ये किया मान लो मैंने, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि इस कंटेनर को मैं किल कर दूँ, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, लिख सकता हूँ docker R M minus F, minus F मतलब फोर्सफुली स्टॉप कर दो। तो और अब मैं यहाँ पर डॉकर पी एस लिखूँ, अगर आप लोग को दिखाऊँ तो ये कंटेनर फोर्सफुली स्टॉप हो चुका है। अगर मैं यहाँ पर लिखता डॉकर रन माइनस डी ए और फिर उसके बाद डॉकर पी एस करता और इसके बाद docker R M one F करता तो ये मुझे नहीं करने देता स्टॉप। ये कहता कि भाई कंटेनर चल रहा है, स्टॉप मत करो। समझ में आई, कंटेनर चल रहा है, चलते हुए कंटेनर को क्यों स्टॉप कर रहे हो। लेकिन अगर मैं माइनस एफ फ्लैग लगा दूंगा कुछ इस तरह से तो ये स्टॉप हो जाएगा। जितने भी कमांड मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर वो सब आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या पिन कमेंट में मैं लगा दूंगा, तो एक्सेस कर लेना, ठीक है। और अगर मैं भूल जाऊँ तो याद दिला देना, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब तक, ठीक है। अब एक चीज़ और आप लोगों को दिखाऊंगा, अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ डॉकर पी एस माइनस ए तो सारे कंटेनर्स मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जो जो मैंने स्पिन किए थे, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो, अगर मैं लिखूँ docker exec minus I T, ये कमांड होता है docker exec minus I T, और मैं लिख दूँ वन एफ और लिख दूँ बैश, तो मैं इस वाले कंटेनर के अंदर आ चुका हूँ और इसमें मैंने बैश कमांड रन कर दिया है, ठीक है। तो मैंने लिखा docker exec minus I T one F bash. अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग एक कंटेनर के अंदर फाइल्स कॉपी वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि एक कंटेनर हमारा चल रहा है, ठीक है। सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पर docker exec minus I T, minus I का मतलब होता है इंटरैक्टिव और टी का मतलब होता है टी टी वाई, और मैं इसमें बैश कमांड रन करूंगा। बेसिकली मैं ये कह रहा हूँ कि मैं इस वन एफ वन टू, ये मैंने ऊपर से आईडी ली है वन एफ वन टू, यहाँ से मैं इस वाले कंटेनर के अंदर बैश कमांड रन करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मुझे कंटेनर के अंदर पटक दिया जाए। मैं एंटर मारूंगा, मैं कंटेनर के अंदर पटका दिया जा चुका हूँ, ठीक है, मुझे पटका दिया जा चुका है, ठीक है। तो 45 मेरी मशीन है, वन एफ मेरा कंटेनर है, तो देखो मैं अब कंटेनर के अंदर आ चुका हूँ, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख ही पा रहे होगे। अब ये करने के बाद क्या होगा, आप लोग देखो कि मैं अगर यहाँ पर लिखूँ विम और मैं मान लो यहाँ पर लिख दूँ कोई भी फाइल का नाम लिखो, लेकिन इसमें क्या होगा, अब इस कंटेनर के अंदर विम इंस्टॉल नहीं होगा, तो इसलिए मैं यहाँ पर लिखूंगा एप्ट अपडेट सबसे पहले, ठीक है, और एप्ट अपडेट लिखने के बाद एप्ट इंस्टॉल विम, ठीक है, तो मैं एप्ट इंस्टॉल विम करूंगा, विम इंस्टॉल हो जाएगा। फिर मैं लिखूंगा विम हैरी भाई डॉट टी एक्स टी, मैंने एक हैरी भाई डॉट टी एक्स टी बनाई, आई दबाऊंगा और लिखूंगा this is Harry by text file, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा फाइल का नाम मैंने लिख दिया है। अब मैं क्या करूंगा, एग्जिट लिखकर बाहर आ जाऊंगा कंटेनर के। अब देखो यहाँ पर रूट एट द रेट मेरी मशीन की आईपी दिखा रहा है, ये पहले दिखा रहा था ये रूट एट द रेट मेरे कंटेनर की आईडी, ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया, ठीक है, बढ़िया। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से डॉकर सीपी कमांड का इस्तेमाल करके आप लोग कॉपी कर सकते हो file to and from the container, ठीक है। तो डॉकर सीपी क्या करता है, सोर्स डेस्टिनेशन, इसका जो सिंटेक्स होता है वो ये होता है, सोर्स और इसके बाद स्पेस डेस्टिनेशन, ठीक है। हमारी सोर्स क्या है, हमारी सोर्स कंटेनर है अभी, तो मैं सोर्स को रिप्लेस कर दूंगा कंटेनर से। कंटेनर की आईडी सबसे पहले वन एफ वन टू, फिर इसके अंदर कौन सी फाइल मैं यहाँ पर लिख दूंगा हैरी भाई dot T X T. Destination क्या है, मान लो डेस्टिनेशन में Harry machine dot T X T रखना चाहता हूँ, एंटर मारूंगा तो ये क्या करेगा, इस कंटेनर के अंदर जाएगा, ये वाली फाइल के कंटेंट को लेकर आएगा और Harry machine dot T X T file के अंदर इस कंप्यूटर के अंदर सेव कर देगा। तो बेसिकली हमने क्या किया, कॉपी कर ली फाइल अपने कंटेनर के अंदर से और हम ले आए इसको यहाँ पर, ठीक है। तो अगर मैं अभी यहाँ पर लिखूँ, सॉरी डॉकर नहीं, मैं यहाँ पर लिखूँ vim Harry machine dot T X T, तो आप देखो this is Harry by text file, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या किया कि कंटेनर के अंदर से हमने एक फाइल लाकर क्या किया कि यहाँ पर ले आया अपनी मशीन के अंदर, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, एक फाइल बनाता हूँ पहले seven dot T X T, ठीक है, और मैं लिखता हूँ I am seven, I मा सेवन लिख दिया, हु केयर्स, ठीक है। सेव करूँगा इसको। अब मैं क्या करूँगा, दोबारा से वो डॉकर एग्जैक वाला कमांड रन करूँगा। डॉकर एग्जैक वाला कमांड क्या करेगा, डॉकर एग्जैक वाला कमांड बेसिकली इस कंटेनर के अंदर मुझे ले जाके पटकेगा विद बैश, बैश रन करेगा और उसके बाद मुझे एक इंटरैक्टिव टर्मिनल दे देगा। अब मैं इस कंटेनर के अंदर आ चुका हूँ, पहले वर्चुअल मशीन के अंदर था। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा डॉकर सीपी, मैं कहाँ से कहाँ से कहाँ लाना चाहता हूँ फाइल, मैं बेसिकली कॉपी करना चाहता हूँ कंटेनर के अंदर फाइल, तो मैं अभी एग्जिट करूँगा, I am sorry मुझे कंटेनर के अंदर अभी नहीं आना चाहिए था, मैं पहले कॉपी कर लेता हूँ फाइल, फिर आऊँगा कंटेनर के अंदर। मैं इस बार क्या करूँगा, सेवन डॉट टी एक्स टी जो फाइल है मैं उसको वन एफ वन टू वाले कंटेनर के अंदर सिक्स डॉट टी एक्स टी के तौर पर कॉपी करना चाहूँगा। और अब मैं जाऊँगा इस कंटेनर के अंदर और आपको दिखाता हूँ vim six dot T X T लिखूंगा तो आई मा सेवन जो कि सेवन डॉट टी एक्स टी में लिखा हुआ था वो यहाँ पर आ गई है। बेसिकली फाइल कॉपी हो गई है as six dot T X T, ठीक है, इस कंटेनर के अंदर। तो हम मशीन से, हमारी लिनक्स मशीन से लेकर आए कंटेनर के अंदर as six dot T X T, कौन से कंटेनर के अंदर, उसकी आईडी हमने यहाँ पर दे दी है। तो ये सोर्स है, जो कि हमारी मशीन में सेवन डॉट टी एक्स टी थी, और ये डेस्टिनेशन है जो कि हमारे कंटेनर में सिक्स डॉट टी एक्स टी। आप यहाँ पर फुल पाथ भी दे सकते हो सिक्स डॉट टी एक्स टी की जगह, वो आपकी मर्जी है, आप किसी भी पाथ पर कॉपी कर सकते हो कंटेनर के अंदर। And same goes for machine, machine के किसी भी पाथ से कंटेनर के किसी भी फाइल पाथ में फाइल डाल सकते हो, ठीक है। आई होप कि यार यहाँ तक तो सबको क्लियर हो ही गया होगा यार, ठीक है। अब हम बात करेंगे डॉकर कमिट की। अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि जो सारी खुराफातें करी है मैंने वन एफ वाले कंटेनर के साथ, क्या क्या खुराफातें करी मैंने वन एफ वाले कंटेनर के साथ, इसके अंदर मैंने फाइल्स बनाई जैसे कि सिक्स डॉट टी एक्स टी, इसके अंदर मैंने हैरी भाई डॉट टी एक्स टी करके एक फाइल बनाई, इसके अंदर मैंने विम इंस्टॉल किया, ठीक है, इसके अंदर मैंने ऐप्ट अपडेट रन किया। तो ये सारी खुराफातें थी जिसने इस कंटेनर के कन्फिग्रेशन को चेंज कर दिया। एक कंटेनर को आप एक वर्चुअल मशीन के तौर पर देख सकते हो, एग्जैक्टली वर्चुअल मशीन नहीं होता है कंटेनर। तो एक तरह से इस कंटेनर के अंदर मैंने प्रोग्राम्स को इंस्टॉल किया, फाइल्स को अपडेट किया, तो मैं इन सारे चेंजेस को कमिट कर सकता हूँ, यानी कि इसकी एक इमेज बना सकता हूँ। तो मैं लिखूंगा डॉकर कमिट और इसके बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूंगा ये जो कंटेनर है हमारा वन एफ वाला, वन एफ वन टू, और मैं जैसे एंटर मारूंगा ये कह रहा है Docker is not found. Basically मुझे इस मशीन से बाहर आना पड़ेगा, सॉरी कंटेनर से बाहर आना पड़ेगा मशीन में। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा Docker commit one F one two, तो ये क्या करेगा, कमिट कर देगा और एक इमेज बना देगा। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डॉकर इमेज, डॉकर इमेजेस, ठीक है, तो आप देखो यहाँ पर ये एक इमेज बना दी इसने नई, इसका रिपोजिटरी नन है, टैग नन है, इमेज आईडी ये है। तो बेसिकली ये क्या किया इसने, एक 196 एमबी की इमेज बना दी मेरे लिए, जिसमें क्या है ये सारी इन्फॉर्मेशन है जो इस कंटेनर को स्पिन करने के लिए चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर डॉकर कमिट की डॉक्यूमेंटेशन में मैं आया हूँ ये देखने के लिए कि किस तरह से मैं टैग करूँगा। तो देखो यहाँ पर आप इस तरह से टैग कर सकते हो, डॉकर कमिट और इसके बाद कंटेनर की आईडी, इसके बाद इस तरह से आप टैग कर सकते हो। तो मैं ये वाला कमांड रन करूँगा, डॉकर कमिट, मैंने ये लिखा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा हैरी स्लैश, मैं लिख दूंगा एनजिनएक्स और कोलन लिख दूंगा मैं 6.7, ठीक है, लेटेस्ट से मैंने ये किया, ठीक है। डॉकर इमेजेस करूंगा तो देखो हैरी एनजिनएक्स रिपोजिटरी का नाम हो गया, 6.7 इसका टैग हो गया, इमेज आईडी ये और क्रिएटेड 2 सेकंड्स अगो। अब मान लो मैं इस इमेज से कंटेनर बनाना चाहता हूँ, मैं सबसे पहले यहाँ पर क्या करूँगा, जल्दी से डॉकर पी एस लिखूंगा, ठीक है। बाय द वे एक चीज़ बताता हूँ आपको, अगर मान लो चलते चलते आपका ये टर्मिनल हैंग कर जाए, बहुत सारे टाइम की इनएक्टिविटी के बाद ये टर्मिनल हैंग कर जाता है, तो यहाँ से बंद करना और दोबारा से एसएसएच कर लेना, यहाँ से पावर शेल खोल कर, ठीक है। तो ये चीज़ कर लेना यार आप लोग खुद ही, ठीक है। ये हो गया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर डॉकर स्टॉप करूँगा इस कंटेनर को, वन एफ वाले को स्टॉप हो गया है, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्टॉप इसको मैंने कर दिया है, डॉकर पी एस अगर अभी मैं लिखूँ तो ये बेसिकली क्या है कि कोई भी कंटेनर नहीं चल रहा है। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डॉकर इमेजेस तो मुझे सारी इमेजेस देखने को मिल रही हैं। अब मैं लिखूँ डॉकर रन और ये जो इमेज आईडी है 49, ये मैं कुछ इस तरह से करूँ तो ये देखो इसने क्या किया कि ये जो इमेज थी इससे एक कंटेनर बना दिया, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर कर लिया। मैं काम करूँगा, इस काम को थोड़ा बैकग्राउंड में करूँगा, डॉकर रन माइनस डी करूँगा और 49 लिखूंगा और अब डॉकर पी एस करूँगा और अब docker exec minus I T करूँगा, वन डी, वन डी नाम से इसने कंटेनर बनाया और मुझे बैश भी लिखना होगा, तो बैश मैंने रन किया। अब मैं यहाँ पर एल एस करूँगा तो आप देखो कि इसके अंदर ये A B dot T X T जो फाइल्स हमने बनाई थी six dot T X T, ये सब मौजूद है। तो ये हमारा कमिट हो चुकी है इमेज, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया। देखो Harry by dot T X T भी इस कंटेनर के अंदर। तो अगर आप किसी भी कंटेनर को चेंज करके एक इमेज बनाकर अपने पास रखना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हो हमेशा, ठीक है। तो डॉकर कमिट की जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आप देख सकते हो, किसी भी कमांड की डॉक्यूमेंटेशन डिटेल में आप देख सकते हो docs dot docker dot com पर जाकर। सो यार that was all about Docker. अभी के लिए डॉकर में मेरे पास इतना ही था। ये एक बहुत फास्ट पेस ट्यूटोरियल था, कंप्लीट ट्यूटोरियल नहीं था। अगर आप लोग चाहते हो डॉकर का एक कंप्लीट कोर्स तो वो भी प्लान कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो मुझे बता देना आप उसी हिसाब से। अ, ये एक चीट शीट है जो कि मुझे इंटरनेट पर मिली। I don't own this cheat sheet, ठीक है। मुझे लिंक मिला Docker labs dot Colab next dot com, जो कि एक बहुत बढ़िया चीट शीट है। इनफैक्ट ये इमेज जो है बहुत काम की इमेज है, इसमें सारे के सारे कमांड जो कि मैंने बताया और जो कि मैंने नहीं बताए वो भी लिखे हुए हैं बहुत सारे, तो आप इनको रन करके देख सकते हो। इसके अंदर बहुत अच्छे अच्छे कमांड्स लिखे हुए हैं और डॉकर को आप बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हो। अ, तो ये जो लिंक है इसको आप लोग सर्च कर लेना, ठीक है। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, मुझे याद दिला देना अगर नहीं डालूँ तो। देखो जब लोग याद दिलाते रहते हैं ना, कमेंट्स आते रहते हैं you forgot to put the link, you forgot to put the link, तो मैं खोल के देख लेता हूँ, ठीक है। तो डाल दिया करो यार कमेंट में, पढ़ता हूँ, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग को ये समझ में आ गया सब कुछ, ठीक है। उसी के साथ साथ Linode का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक्सेस ज़रूर कर लेना, आपको सौ डॉलर्स मिलेंगे और जल्दी ही एक्सेस कर लेना इससे पहले कि ऑफर ख़त्म हो जाए, ताकि आपके जो सौ डॉलर्स हैं वो तो आप कम से कम रिजर्व करके रख ही लो। उसके बाद आप इस तरह की मशीन्स बहुत सारी बना सकते हो। Linode वाले एक वर्चुअल मशीन को Linode बोलते हैं, तो ये कहते हैं क्रिएट अ Linode, तो ये लिनोड्स हैं मेरे, ठीक है, सारे के सारे। तो आई होप कि आप लोगों को मज़ा आया इस वीडियो में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.